भुवनेश्वर सभी को आर्थिक सशक्तिकरण प्रक्रिया में शामिल करने के लिए राज्य सरकार ने लक्ष्य रखा है। सभी पंचायत में बैंकिंग सेवा पहुंचाने के लिए सरकार प्रयास कर रही है। कृषि एवं एमएसएमई क्षेत्र में वार्षिक कर्ज प्रदान में उत्साहजनक सफलता मिली है, फिर भी शिक्षा एवं गृह निर्माण जैसे दो क्षेत्र में कर्ज देने के मामले में आशानुरूप सफलता नहीं मिली है। नवीन पटनायक जी बीस शिखर सम्मेलन को लेकर राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने रात्रिभोज आयोजित किया है। मुख्यमंत्री नवीन पटनायक को रात्रिभोज में शामिल होने के लिए आमंत्रित किया गया है। हालांकि मुख्यमंत्री ने रात्रिभोज से दूर रहने का फैसला किया है। राष्ट्रपति कार्यालय को लिखित में सूचित किया जा चुका है कि नवीन पटनायक रात्रिभोज में शामिल नहीं होंगे। ओडिशा के कटक जिले में आगलगी का एक बड़ा मामला सामने आया है। बताया जा रहा है कि एलएनटी ठेकेदारों ने मजदूरों के रहने के लिए कई कंटेनर बनवाए थे। इसमें से 40 कंटेनरों में अचानक आग लग गई, जिसके बाद सभी कंटेनर जलकर खाक हो गए। इसके अलावा उसके अंदर रखे सभी सामान भी जल गया। हालांकि कंटेनर में रहने वाले सभी मजदूर बाल बाल बच गए। भुवनेश्वर जागरण संवाददाता। पलक झपकते ही पैसे खुद ब खुद खाते में जमा हो गए। किसी के खाते में पाँच हजार, किसी के खाते में दस हजार तो किसी के खाते में अस्सी हजार रुपए अचानक जमा होने से लोग हैरान हैं, क्योंकि पैसा कहां से आया इसकी किसी को कोई खबर नहीं है। हालांकि बैंक खाते में पैसा देखकर उनकी खुशी का ठिकाना नहीं है। जटनी से कांग्रेस के विधायक सुर राउतराय के बेटे और प्रदेश कांग्रेस कमेटी के सदस्य मनमथ राउतराय को पार्टी से निलंबित कर दिया गया है। उन्हें अनुशासनहीनता के आरोप में कांग्रेस से निलंबित किया गया है। हालांकि कुछ दिन पहले उन्होंने मीडिया से बातचीत में प्रतिक्रिया दी थी कि वह स्वतंत्र हैं और उनका किसी राजनीतिक दल से कोई संबंध नहीं है। भारत के लिए जी बीस महत्वपूर्ण था क्योंकि इस शिखर सम्मेलन स्थल में तेरहवीं सदी के ओडिशा के कोणार्क मंदिर से लेकर बिहार के प्राचीन नालंदा विश्वविद्यालय तक भारत की समृद्ध वास्तुकला विरासत को देखा गया था। जी बीस रात्रिभोज के दौरान मेहमानों का अभिवादन करते समय पीएम मोदी और राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने ब्रिटेन के प्रधानमंत्री ऋषि सुनक सहित जी बीस के कुछ नेताओं को विश्वविद्यालय के महत्व के बारे में समझाया। लखनऊ में विकल्प खंड गोमती नगर के रहने वाले अवधेश श्रीवास्तव ने सेवानिवृत्त आईएएस अधिकारी राजेंद्र कुमार सिंह और तीन अज्ञात पर फायरिंग कर जानलेवा हमला करने, लूट, धोखाधड़ी और 50 लाख रुपए हड़पने का आरोप लगाते हुए मुकदमा दर्ज कराया है।
सेवानिवृत्त आईएएस राजेंद्र सिंह और उनके तीन साथियों के खिलाफ कोर्ट के आदेश पर अलीगंज थाने में मुकदमा दर्ज किया गया। घोसी विधानसभा उपचुनाव में समाजवादी पार्टी के प्रत्याशी सुधाकर सिंह से मिली हार दारा सिंह चौहान ही नहीं सुभाषपा अध्यक्ष ओम प्रकाश राजभर के लिए भी बड़ा झटका है। विधानसभा चुनाव 2022 से पहले योगी आदित्यनाथ सरकार में मंत्री पद छोड़कर सपा में आए दारा सिंह चौहान विधायक बने। चौहान का करीब चौदह महीने में ही सपा से मोहभंग हो गया। पलवल के कैंप थाना अंतर्गत राष्ट्रीय राजमार्ग 19 पर शनिवार रात को कार और ट्रक ट्रेलर की टक्कर हो गई। बताया जा रहा है कि ट्रक ट्रेलर चालक ने अचानक ब्रेक लगा दी थी, जिसकी वजह से यह हादसा हुआ है। इस सड़क हादसे में कार सवार पति पत्नी और कार चला रहे व्यक्ति की मौत हो गई, जबकि चार अन्य लोग घायल हो गए। राजद के राष्ट्रीय अध्यक्ष लालू प्रसाद यादव और बिहार की पूर्व मुख्यमंत्री राबड़ी देवी रविवार को एक साथ देवघर पहुंचे। दोपहर डेढ़ बजे फ्लाइट से उनके देवघर एयरपोर्ट पर पहुंचने पर समर्थकों की भीड़ जुट गई। कार्यकर्ताओं समर्थकों ने उनका जोरदार स्वागत किया। जानकारी के अनुसार लालू सोमवार को बाबा बैद्यनाथ के दर्शन करने जाएंगे। भारतीय डाक विभाग की ओर से इंडिया पोस्ट जीडीएस भर्ती की पहली मेरिट लिस्ट जारी होने के बाद बचे हुए पदों के लिए दूसरी मेरिट लिस्ट जारी ही जारी होने की संभावना है। मेरिट लिस्ट ऑनलाइन माध्यम से ऑफिशियल वेबसाइट पर जारी की जाएगी। जिन उम्मीदवारों का नाम मेरिट लिस्ट में दर्ज होगा, उनको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन प्रक्रिया में शामिल होना होगा। वित्त वर्ष 2022 से 23 के डेट लोन के आंकड़े जारी हो गए हैं। सितंबर 2023 में भारत का विदेशी डेट 2022 से 23 जारी हुए हैं। मार्च तिमाही के अंत में विदेशी डेट सर्विस का रेशियो पाँच दशमलव तीन फीसदी था। निर्मला सीतारमन ने कहा कि यह क्रॉस कंट्री के मुताबिक मामूली है। आइए इस रिपोर्ट में इसके बारे में विस्तार से जानते हैं। भारत में इस समय जी बीस शिखर सम्मेलन का आयोजन किया जा रहा है। इस दौरान सम्मेलन के पहले दिन जी बीस के बैकड्रॉप पर एक पहिया नजर आया, जिसने सभी का ध्यान अपनी तरफ आकर्षित किया। अगर आप भी इस पहिए के बारे में जानने के लिए उत्सुक हैं तो आज इस आर्टिकल में हम आपको बताएंगे क्या है इस पहिए की खासियत। भारत की अध्यक्षता में आयोजित जी बीस शिखर सम्मेलन जी बीस समिट में पहुंचे विदेशी मेहमानों के लिए राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने शाही डिनर जी बीस डिनर का आयोजन किया था। इस दौरान विदेशी मेहमानों की थाली में बाजरे से बने देसी व्यंजन परोसे गए। ब्रिटेन की प्रथम महिला समेत कई विदेशी मेहमानों और उनकी पत्नियों ने इन व्यंजनों को खूब सराहा है। टीवीएस ने रोनिन 255 के लिए एकदम नया 225 सीसी का single cylinder oil cooled engine तैयार किया है। यह इंजन 20 हॉर्स पावर की पावर और 19.9 एनएम का पीक टॉर्क जनरेट करता है। इंजन को पांच स्पीड गियर बॉक्स से भी जोड़ा गया है।
बाइक का क्लच हल्का है और गियर बॉक्स भी अच्छी तरह से शिफ्ट होता है। टीवीएस रोनिन 225 का पिकअप अपाचे आरटीआर 204 वी की तरह तेज नहीं है। द वॉशिंगटन पोस्ट ने लिखा कि जी बीस शिखर सम्मेलन में India Middle East Europe economic corridor की घोषणा की, जो मध्य पूर्व मिडल ईस्ट के जरिए भारत, इंडिया और यूरोप यूरोप को जोड़ेगा। अखबार ने लिखा कि इस महत्वाकांक्षी प्रस्ताव का उद्देश्य एक अस्थिर क्षेत्र को जोड़ना और चीन के बीआरआई का मुकाबला करना है। समिट को लेकर पश्चिमी मीडिया में नकारात्मक खबरें चलीं। इसका रशिया टीवी ने मुंहतोड़ जवाब दिया। भूकंप एक ऐसी आपदा जिसे रोकना नामुमकिन है। यही कारण है कि इसका उपाय सिर्फ और सिर्फ सतर्कता है। अफ्रीका के मोरक्को में 8 सितंबर की रात को आए विनाशकारी भूकंप ने पूरे विश्व में तहलका मचा दिया है। इस भूकंप से 2000 से अधिक लोगों के मरने की पुष्टि की गई है। इस कड़ी में आज हम विश्व के भूकंपों की चर्चा करेंगे। वर्ल्ड कप 2023 स्पिन गेंदबाज युजवेंद्र चहल को एशिया कप के बाद एक बार फिर बड़ा झटका लगा है। वर्ल्ड कप 2023 के लिए युजवेंद्र चहल को टीम इंडिया में जगह नहीं मिली है। पिछले दो तीन सालों में युजवेंद्र चहल का एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय में प्रदर्शन काफी खास नहीं रहा है। वह गेंदबाजी के साथ साथ बल्लेबाजी में कोई खास योगदान नहीं पा रहे हैं। ग्रैंड पेरेंट्स डे 2023 हम सभी के जीवन में ग्रैंड पेरेंट्स का एक अलग महत्व होता है। ऐसे में ग्रैंड पेरेंट्स की इसी अहमियत और उनके प्रति अपने प्यार को जाहिर करने के मकसद से हर साल भारत में सितंबर के पहले रविवार को ग्रैंड पेरेंट्स डे मनाया जाता है। इस साल यह दिन 10 सितंबर को मनाया जा रहा है। ऐसे में जानते हैं कैसे डिमेंशिया का शिकार अपने ग्रैंड पेरेंट्स की मदद करें। अगर आप चेहरे पर मौजूद दाग धब्बे हटाना चाहती हैं, नेचुरल निखार चाहती हैं और साथ ही बढ़ती उम्र में जवां भी बने रहना चाहती हैं, तो बेसन को बनाएं अपने ब्यूटी रूटीन का हिस्सा। बेसन में अलग अलग चीजें मिलाकर तैयार करें फेस पैक और पाएं clean and clear skin. Asia Cup 2023 के सुपर चार राउंड में भारत की भिड़ंत पाकिस्तान के साथ हो रही है। पाकिस्तान के कप्तान बाबर आजम ने टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी करने का फैसला किया है। भारतीय टीम ने अपने प्लेइंग इलेवन में दो बदलाव किए हैं। जसप्रीत बुमराह की टीम में वापसी हुई है तो केएल राहुल भी टीम में लौट आए हैं। हालांकि श्रेयस अय्यर यह मैच नहीं खेल रहे हैं। उस मैच में रोमांच की सारी हदें पार हुई थीं।
आकिब जावेद, सकलैन मुश्ताक जैसे सरीखे गेंदबाज भी कोलकाता के प्रिंस यानी सौरव गांगुली के आगे पानी मांगते नजर आए थे। ऋषिकेश कानिटकर के बल्ले से निकले उस चौके ने नया इतिहास कायम किया था। वनडे क्रिकेट की रिकॉर्ड बुक तितर बितर हुई थी और उस दौर में एक दिवसीय क्रिकेट का सबसे बड़ा टारगेट टीम इंडिया ने चेस कर डाला था। Asia Cup 2023 के सुपर चार राउंड में टीम इंडिया की भिड़ंत पाकिस्तान के साथ होनी है। इस महामुकाबले में टॉस काफी अहम किरदार निभा सकता है। कोलंबो के आर प्रेमदासा क्रिकेट स्टेडियम में पहले बैटिंग करने वाली टीम की मौज रही है। दूसरी पारी में रन बनाना बल्लेबाजों के लिए बेहद मुश्किल काम होता है। ऐसे में टॉस बड़ा खेल कर सकता है। वर्ल्ड कप 2023 का खुमार चढ़ने लगा है। 5 अक्टूबर से भारत की धरती पर इस मेगा इवेंट की शुरुआत होनी है। अपनी ही सरजमी पर खेलने के चलते टीम इंडिया को इस बार खिताब का प्रबल दावेदार माना जा रहा है। हालांकि मिचेल मार्श का ऐसा मानना नहीं है। मार्श ने उन दो टीमों के नाम का खुलासा किया है जो विश्व कप 2023 के फाइनल में कदम रखेंगी। प्रभास पैन इंडिया एक्टर का टैग हासिल कर चुके प्रभास की फिल्म को देखने के लिए फैंस बेकरार रहते हैं। उनकी फिल्में बाहुबली और बाहुबली दो ने देश भर में हिट का परचम लहरा दिया था। हालांकि आदिपुरुष की रिलीज ने मामला उलट दिया, मगर फैंस को उनकी अगली मूवी का इंतजार है। इस बीच एक्टर को लेकर खबर है कि उन्होंने एक बड़े बजट की फिल्म साइन की है। सोशल मीडिया पर सिद्धार्थ मल्होत्रा और कियारा आडवाणी का एक वीडियो वायरल हो रहा है। इस वीडियो में दोनों एक सेट से बाहर आते हुए नजर आ रहे हैं। वीडियो देखने के बाद ऐसे कयास लगाए जा रहे हैं कि दोनों शायद किसी प्रोजेक्ट पर साथ काम कर रहे हैं। यह देखकर उनके फैंस काफी खुश है। सुष्मिता सेन को इस साल के शुरुआत में हार्ट अटैक आया था। हालांकि एक्ट्रेस अब पहले से काफी ठीक है। इतना ही नहीं, वह अपने काम पर भी लौट चुकी हैं, लेकिन एक बार फिर एक्ट्रेस ने अपने उन पुराने दिनों को याद किया और बताया कि उस वक्त उनकी छोटी बेटी ने उनका बेहद ख्याल रखा। Urfi Javed new look TV actress से फैशनिस्टा बनी उर्फी जावेद अपने यूनिक ड्रेसिंग सेंस की वजह से चर्चा में रहती हैं। उर्फी का यूनिक लुक देख कोई भी हक्का बक्का रह जाए। एक बार फिर उर्फी जावेद ने अपने नए लुक से फैंस को हैरान कर दिया है। उन्होंने शर्ट से एक ड्रेस बना दी। उनका वीडियो वायरल हो रहा है। अभिनेता सूरज पंचोली ने सबसे ज्यादा लाइमलाइट जिया खान सुसाइड केस को लेकर बटोरी। अब एक्टर अपनी पर्सनल लाइफ को लेकर सुर्खियों में आ गए हैं।
एक लेटेस्ट इंटरव्यू में सूरज ने खुलासा किया है कि पिछले सात साल से एक लड़की को डेट कर रहे हैं। उन्होंने अपनी गर्लफ्रेंड के बारे में भी बात की है। अक्षय कुमार ने बीते दिन अपना जन्मदिन मनाया है। उनके इस खास दिन पर फैंस से लेकर बॉलीवुड सेलेब्स ने उनको बर्थडे विश किया। ऐसे में अक्षय ने भी सभी बर्थडे विश का आभार व्यक्त करते हुए उनका जवाब अपनी इंस्टा स्टोरी में दिया। अब अक्षय की एक इंस्टा स्टोरी काफी वायरल हो रही है, जिसमें उन्होंने एक्ट्रेस परिणीति चोपड़ा को जवाब दिया है।